ठीक है, तो immunology में जब हम इम्यून सेल्स की बात करते हैं तो उनके पास कोई ना कोई प्रॉपर्टी होनी चाहिए। जैसे या तो वो एंटीजन को रिकॉग्नाइज कर रहे हो, या फिर वो एंटीबॉडी को रिलीज करा रहा हो, ठीक है, या फिर न्यूट्रलाइज कर रहा हो। जैसे आईजीए के बारे में बात करें तो ये ज़्यादातर हमारा काम न्यूट्रलाइजेशन का करता है कि जो भी हम खाना खाते हैं, पानी पीते हैं, उसमें कोई बैक्टीरिया वगैरह आ गया तो उसको वो न्यूट्रलाइज कर देता है। और इसके अलावा रिप्रेजेंट एंटीजन और प्रोसेस एंटीजन, ये आपको थोड़ा सा एंड में समझ में आएगा कि ये रिप्रेजेंट और प्रोसेस एंटीजन क्या होता है। फिर भी मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ ताकि आपको आगे समझ में आ जाए। जैसे आपकी बॉडी में एंटीजन आया, ठीक है, मान लो वो एंटीजन लिपिड है या कार्बोहाइड्रेट है, क्योंकि आप कुछ भी ले लो, अगर आप बैक्टीरिया लो तो बैक्टीरिया की सेल वॉल आपकी किससे बनी होती है, पेप्टिडोग्लाइकन से, कि मतलब वहाँ पे आपका प्रोटीन है और कार्बोहाइड्रेट है, ठीक है। तो यहाँ पर प्रोटीन और आपका कार्बोहाइड्रेट भी है, लेकिन हमारे पास कुछ ऐसा सब्सटेंस आया जिसमें सिर्फ लिपिड था और कार्बोहाइड्रेट था, ठीक है। तो यहाँ पर आपका रिस्पॉन्स जो आएगा वहाँ पर उस एंटीजन को प्रोसेस करने की जरूरत नहीं है। प्रोसेसिंग का मतलब आप लगा लो उसको तोड़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर वहाँ पर प्रोटीन आ गया एज एन एंटीजन, कि प्रोटीन का पार्ट मेजर है, वहाँ पर आपको एंटीजन की प्रोसेसिंग ज़रूरी है, आपको एंटीजन को तोड़ना पड़ेगा, ठीक है। तो इसका प्रोसेसिंग का मतलब आप अभी इतने से लगा सकते हो कि अगर लिपिड कार्बोहाइड्रेट आ रहा है तो हमें एंटीजन को प्रोसेसिंग करने की ज़रूरत नहीं है, हम डायरेक्ट उसके अगेंस्ट हमारी बॉडी इम्यूनोग्लोबिन बना सकती है, जो हमारी एंटीबॉडी से बना सकती है। लेकिन प्रोटीन आ रहा है तो प्रोटीन के अगेंस्ट पहले प्रोसेसिंग करनी पड़ेगी। अब इसका रीज़न क्या है, अगर आप न्यूक्लियोटाइड्स में देखो, न्यूक्लिक एसिड्स में देखो, तो आपके चार बेसिस होते हैं, एडेनिन, थायमिन, ग्वानिन और साइटोसिन। कार्बोहाइड्रेट में आप देखो आपके पास लिमिटेड नंबर ऑफ जो है आपके मोनोमर्स है, मेनली उसमें ग्लूकोज से ही बन के आपके आगे कंपाउंड बनते हैं या गैलेक्टोज से बनते हैं। अगर आप अमीनो एसिड देखो तो आपके पास टोटल बाईस अमीनो एसिड, तो बाईस अमीनो एसिड में इतनी वैरायटी आ जाती है। अब बाईस अमीनो एसिड को आप कितने तरीकों से भी जोड़ सकते हो, बाईस इंटू इक्कीस कर लो या कैसे भी कर लो, आपको पता लग जाएगा कि आप कितने अमीनो एसिड के सीक्वेंस में चेंजेस ला सकते हो। इसलिए हमें प्रोटीन में उस सीक्वेंस को पहचानने की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो हम उस सीक्वेंस को निकालने के लिए एंटीजन से बाहर हम उसकी प्रोसेसिंग कराते हैं, ठीक है। तो इसलिए हमारा यहाँ पर वेरिएशन ज़्यादा है अमीनो एसिड के केस में, प्रोटीन के केस में, तो आपका रिएक्शन आती है। अच्छा, एक बार आप इस चीज़ का आंसर दो। मान लो आप कोई ड्रग ले रहे हो, ठीक है, नॉर्मली ड्रग का वेट आपका सिक्स सिक्स हंड्रेड या फाइव हंड्रेड किलो डाल्टन के आसपास होता है। मान लो आपने कोई हज़ार किलो डाल्टन का या हज़ार डाल, डाल्टन का कोई कंपाउंड खा लिया, ठीक है, उसके अंदर कुछ भी नहीं है, कोई आपका बैक्टीरिया नहीं है, कोई वायरस नहीं है, तो उसके अगेंस्ट हमारी बॉडी इम्यून रिस्पॉन्स देगी या नहीं देगी?
आप लोग बताओ एक बार। और ये आपका नॉर्मली कोई भी आप कार्बोहाइड्रेट लिपिड कुछ भी लगा लो कि आपने कोई ड्रग ली
देगी सर। देना तो चाहिए सर।
देगी, आपका इम्यून रिएक्शन शो होती है, ठीक है, वो कॉम्प्लेक्स बनता है, ठीक है। तो अगर आपका मॉलिक्यूलर साइज अगर आप ज़्यादा कर दोगे ड्रग का, इसलिए आप ड्रग के एब्जॉर्प्शन के टाइम पे मॉलिक्यूलर साइज का ध्यान रखते हो, क्योंकि अगर आपने मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा कर दिया, पहली बात एब्जॉर्प्शन में दिक्कत होगी, दूसरी बात क्या होगा, उसका एक्सक्रीशन मुश्किल हो जाएगा, और अगर ज़्यादा ही बड़ा साइज है तो उसके अगेंस्ट आपकी इम्यून रिएक्शंस भी शो होने लग जाएंगे, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, जब आप ड्रग pharmacology पढ़ोगे तो उसमें आएगा। उसके बाद है आपके types of white blood cells, तो आप इसको ल्यूकोसाइट बोलते हो, ठीक है, ध्यान रखना आप लोग। तो इसको आप दो पार्ट में डिवाइड करते हो, ग्रेन्युलोसाइट और ए ग्रेन्युलोसाइट। जब भी आप किसी वर्ड के आगे ए लगा देते हो तो उसका मतलब होता है एब्सेंट, ठीक है। तो अगर आपने ए ग्रेन्युलोसाइट लिखा है तो मतलब यहाँ पर ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट नहीं है, ठीक है, और ग्रेन्युलोसाइट में आपके ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट है। तो न्यूट्रोफिल में देखो, न्यूट्रोफिल के नीचे लिखा है हेल्प इन फैगोसाइटोसिस, ये हमने कल देख लिया था, ठीक है। इजोनोफिल्स में लिखा है फाइट अगेंस्ट पैरासिटिक इन्फेक्शन, ये आपको अभी समझ में आ जाएगा। और बेसोफिल में भी यही है इन्फ्लेमेटरी और एलर्जिक रिएक्शन। उसके बाद ए ग्रेन्युलोसाइट आपके डिवाइड होते हैं लिम्फोसाइट और मोनोसाइट। लिम्फोसाइट आगे फर्दर डिवाइड होता है बी लिम्फोसाइट, टी लिम्फोसाइट और नेचुरल किलर सेल। तो स्टार्टिंग में आपने जब व्हाइट ब्लड सेल को लिम्फोसाइट बोला था तो आप इस चीज को रिप्रेजेंट कर रहे थे, ठीक है। तो डब्ल्यूबीसी आपके ल्यूकोसाइट होते हैं, लेकिन फर्दर डिवाइड करते हो वहां पर आपका लिम्फोसाइट आता है। आपके पेपर में आपको लिम्फोसाइट और ल्यूकोसाइट ही लिखा मिलेगा, डब्ल्यूबीसी आपको रेयर कहीं पर लिखा हुआ मिलेगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ग्रेन्युलोसाइट की, ठीक है। आपको इस स्ट्रक्चर में कहीं ग्रेन्यूल्स दिखाई दे रहे हैं जो यहाँ पर है, इन तीनों स्ट्रक्चर में आपको कहीं ना कहीं ग्रेन्यूल्स दिखाई दे रहे हैं और आपको ये लोब दिखाई दे रहे हैं। जैसे इसमें आपके थ्री लोब है, इसमें आप देखोगे इसमें टू लोब है, इसमें कोई इरेगुलर सा है, हम कुछ बता नहीं सकते कि कितने हैं, दो हैं, तीन है या एक है, ठीक है। तो हम एक एक करके हम इसके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले अगर हम ल्यूकोसाइट का फंक्शन देख लें तो जब आपके यहाँ पर ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, किसी सेल्स के अंदर, आप देखोगे बेसोफिल्स का स्ट्रक्चर और आप मास्ट सेल का देखोगे जब, तो आपको ऑलमोस्ट सिमिलैरिटी मिलेगी उनके फंक्शंस में भी, स्ट्रक्चर में भी, आपके ग्रेन्यूल्स में भी और फंक्शंस में भी, ठीक है। तो न्यूट्रोफिल्स, बेसोफिल और इजोनोफिल्स, इनको हम बोलते हैं पीएमएनएस। एक बार आपसे इसकी फुल फॉर्म पूछी गई थी कि एम एन एस की फुल फॉर्म क्या है, तो आप इसको बोलते हो पॉलीमॉर्फो न्यूक्लियर लिम्फोसाइट, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, पॉलीमॉर्फो न्यूक्लियर लिम्फोसाइट। तो आप याद रखना कि पॉली का मतलब एक से ज़्यादा, मॉर्फो का मतलब स्ट्रक्चर से, और न्यूक्लियर का मतलब इसके अंदर जो लोब्स और ये जो ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट है इसको बोला जा रहा है, ठीक है। अब डब्ल्यू बी सी क्या करते हैं, ये हमारी जो ब्लड है, जो वेन्स है, उसमें घूमते रहते हैं, जैसे आपकी पीसीआर घूमती रहती है, ठीक है। पीसीआर मतलब वो पुलिस वाली गाड़ी जो है वो आपकी घूमती रहती है कि कोई मिल जाए और उसको पकड़ ले। तो ऐसे ये घूमते रहते हैं और ये देखते रहते हैं कोई एंटीजन तो नहीं आ रहा हमारी बॉडी में, ठीक है। ये क्या काम करते हैं, सीक एंड डिस्ट्रॉय, ढूंढो और मारो, इनका काम ये है। और ये फैगोसाइटोसिस में ज़्यादा इन्वॉल्व है, ठीक है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो आपके डब्ल्यू बी सीज हैं, न्यूट्रोफिल, बेसोफिल, इजोनोफिल्स, उनको आप पी एम एन एस बोलते हो। इसकी फुल फॉर्म एक बार आप देख लेना अच्छे से, ठीक है। नेक्स्ट, अगर हम प्रोडक्शन की बात करें, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और हर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। मैं सिर्फ जीपेट्स के लिए नहीं बोल रहा हूँ, आपके लिए जो भी एग्जाम आप दोगे बायोलॉजी से रिलेटेड पूछ लेंगे, ठीक है। ये मैं आपको अलग से स्टेम सेल में भी बताऊंगा, ठीक है। तो हिमेटोपोइसिस आपका एक वर्ड आता है, यहाँ पर हम कंप्लीट ब्लड सिंथेसिस की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो आपसे जनरली ये पूछा जाता है कि जब फीटस है, मतलब जो आपका अभी बेबी है वो वॉर्म में है, फीटस है वो, प्लेसेंटा उससे कनेक्टेड है, तब वहां पर ब्लड की सिंथेसिस कहाँ हो रही होती है। अगर जब जीरो से टू मंथ्स का बेबी है, ये आपका फीटस है, मतलब अंदर है, अभी वॉर्म में है, तो वहां पर ब्लड सिंथेसिस यॉक सेक में हो रही होती है, ठीक है। उसके बाद अगर जब वो तीन महीने का होता है तो ब्लड सिंथेसिस लीवर करना स्टार्ट कर देता है। जब फाइव मंथ्स का होता है लीवर प्लस स्प्लीन में होना स्टार्ट हो जाता है। जब सेवन्थ मंथ का होता है तो liver spleen plus bone marrow, और आफ्टर बर्थ सिर्फ बोन मैरो। जैसे अभी आप लोग हो तो आपकी सिर्फ बोन्स ही आपकी बॉडी में ब्लड प्रोड्यूस कर रही है, जो बोन मैरो प्रेजेंट है, ठीक है। और आपसे क्वेश्चन ज़्यादा पूछते हैं ये फीटस वाला, और फीटस में भी आपसे पूछेंगे फर्स्ट और सेकंड, यानी जब थ्री मंथ का आपका फीटस है और आपका जीरो से टू मंथ का है, उस टाइम पर कहाँ हो रहा है, क्योंकि फाइव और सेवन में कंफ्यूजन रहता है कि कब स्प्लीन से वो बोन मैरो भी ऐड हो गया, तो इसलिए वो ये क्वेश्चन नहीं पूछते हैं, वो ज़्यादातर आपसे ये पूछते हैं फीटस में कहाँ बनता है, यॉक सेक में, थ्री मंथ का हो जाता है तो लीवर में बनता है, और आफ्टर बर्थ मतलब जब उसका बर्थ हो गया अब वो नियोनेट वाली कैटेगरी में आ गया, ठीक है। तो उस टाइम आप बोलते हो जीरो से ट्वेंटी एट डेज में वो आप जब आप बोल देते हो बोन मैरो जो है वो आपका प्रोडक्शन कर रहा है, ठीक है।
अब आप नेक्स्ट हम देखें तो अडल्ट्स में बात करें, जैसे आप लोग हैं अभी टीनेजर्स हैं या कुछ वैसे हैं, तो before the age of twenty और थर्टी, यहाँ पर एक्यूरेट मेंशन नहीं है, तो आप ट्वेंटी फाइव ले लो या थर्टी ले लो, आप कुछ भी ले सकते हो। जब आप बीस साल के हो या इक्कीस बाईस साल के हो तो आपकी बॉडी में पांच बोन्स हैं जो आपका मेन जो हेमेटोपोइसिस है, जो ब्लड बना रही है, ठीक है, जो आपकी बोन्स हैं टीबिया, फीमर, रिब्स, वर्टिब्रा और स्टर्नम, ये आपकी बॉडी में ब्लड सिंथेसिस कर रही हैं। लेकिन जैसे ही आप थर्टी क्रॉस करोगे तो आपकी बॉडी में ये दो बोन, टीबिया और फीमर, जैसे ये पहले वाली जो है ये आपकी टीबिया है। अब आपको समझ में आ गया होगा कि आपके पैरों के पास जो है आपके यहाँ पे ये जो बोन होती है, ठीक है, ये और आपकी जो फीमर जो आपकी थाइस के यहाँ बोन होती है, ये आपकी थर्टी की एज तक आते आते आपकी बॉडी में ब्लड बनाना बंद कर देती है, ठीक है। तो आपकी आफ्टर थर्टी आपकी तीन वर्टिब्रा जो है ये आपका स्टर्नम, ये जो आपका बीच में चेस्ट के यहाँ होता है, और आपकी रिब्स, ये ब्लड बनाती है, ठीक है। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है। और बोन मैरो में क्या होता है, आपकी स्टेम सेल प्रेजेंट होते हैं जो आपकी बॉडी में डायरेक्ट आपका ब्लड बनाते रहते हैं, ठीक है। अच्छा, आप लोग ब्लड तो चलो बोन मैरो बना रहा है, आप लोग विटामिन बी ट्वेल्व बोलते हो, विटामिन बी नाइन बोलते हो, इनकी क्या ज़रूरत है फिर हमारी बॉडी में? अगर ब्लड इन्हीं को बनाना है तो इन, इन इनका क्या ज़रूरत है विटामिन बी ट्वेल्व का, बी नाइन का? इसका कोई रोल बताएगा कि आप क्यों ले रहे हो, क्यों क्यों ना ले तो अनीमिया हो जाता है?
हेल्प करवाते हैं।
ठीक है, अब अभी
सर ये ऐसा कोफैक्टर काम करते हैं ना।
हाँ ऐसे कोफैक्टर बोल लो, क्योंकि ये जो आपके विटामिन्स हैं ये आपको कहीं ना कहीं हेल्प करते हैं रिएक्शंस में, ठीक है। जैसे विटामिन बी नाइन हो गया, वो आपका एक मिथाइल ग्रुप को ट्रांसफ़र करा देता है। इस तरीके की जो रिएक्शंस हैं जो ब्लड फॉर्मेशन में हेल्प है, या उसके ब्लड की स्टोरेज में कहीं हेल्प करती है, या हीमोग्लोबिन आपका है वहाँ पर हेल्प करती है उसको बनाने में, स्टोर करने में, तो इसलिए उनका आप रोल पढ़ते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि आपकी जब एज बढ़ रही है तो उसके साथ साथ आपका जो ब्लड बनाने वाली बोन्स है वो कम होती जा रही है, ठीक है। तो अभी तो आप लोग सही ब्लड ले रहे हो सारों से, टीबिया, फीमर, रिब्स से, ठीक है। नेक्स्ट है आपके न्यूट्रोफिल। अच्छा, न्यूट्रोफिल का नाम जो है वो इसलिए रखा गया है क्योंकि जब हम इसको स्टेन किया गया, हमने अलग अलग डाई से स्टेन किया, हमने एसिडिक डाई से स्टेन करके देखा, हमने बेसिक डाई से स्टेन करके देखा, फिर हमने न्यूट्रल डाई डाई से जब स्टेन किया तब इसने जो है वो कलर दिया था, ठीक है। और डाई का नाम था हीमोटॉक्सिलिन, तो ये डाई का नाम है इसलिए आप इसको न्यूट्रोफिल बोलते हो कि ये न्यूट्रल डाई है और कलर देती है, ठीक है। ये आपका पीएमएन है, ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया, आपको इसकी फुल फॉर्म याद रखनी है। और मेन फैगोसिटिक सेल है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है।
कि मेन फैगोसिटिक सेल है, क्योंकि आप जब आईजीजी का रोल पढ़ रहे थे तो आपको वहाँ पर समझ में आ गया था कि इसके ऊपर जो है आईजीजी का रिसेप्टर होता है, जो आपका फैगोसिटिस में हेल्प करता है। इसके अलावा first to reach the site of infection या फिर इंजरी, ठीक है, मान लो आपको चोट लग जाती है, ठीक है, आपके पैर पे चोट लग गई, तो वहाँ पर जो ब्लड सेल्स पहुंचेंगे उसमें से न्यूट्रोफिल सबसे पहली सेल है जो पहुंचेगी और इसका नंबर वहाँ पर लगातार बढ़ता रहता है, ठीक है। जब आपको चोट लगती है तो वहाँ पर आपको हीट प्रोड्यूस होती हुई नजर आती है, आपको लगता है कि हीट प्रोड्यूस होगी और कई बार तो आपको फीवर लगने लग जाता है, या फिर उसके बाद क्या होता है वहाँ पर आपको रेडनेस नज़र आती है, ठीक है, तो यही सब होता है। उसके लिए यही रिस्पॉन्सिबल आपका न्यूट्रोफिल ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि इसका जो नेचर है वो, वो फेब्राइल रिस्पॉन्स है, फीवर प्रोड्यूस करने वाला है, ठीक है। तो जब भी आपको चोट लगती है तो जो आपको हीट हीटिंग महसूस हो रही है, रेड रेडनेस दिखाई दे रही है, वो आपका न्यूट्रोफिल की वजह से, ठीक है। और ये पहली सेल है जो वहाँ पर पहुँचती है, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर भी आपको पता है, मैंने आपको एडीसीसी में बताया था कि न्यूट्रोफिल के अंदर आपके क्या होते हैं, आपके ग्रेन्यूल्स होते हैं जो कि आपके रिलीज होते थे और इस एंटीबॉडी के साथ जो एंटीजन अटैच है उसको किल करते थे, ठीक है। तो इसके अंदर भी आपके ग्रेन्यूल्स है जो रेडनेस वगैरह जो है कोज कर रहे हैं। जैसे यहाँ पर देखो, ये आपको एक, दो और तीन लोब की स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है और बाकी सारे जो हैं ये आपके ग्रेन्यूल्स दिखाई दे रहे हैं। और ये ग्रेन्यूल्स में आपका क्या होता है, एक आपका डिफेंसिन होता है। डिफेंसिन क्या है आपका एंटी माइक्रोबियल एक आपका एंजाइम है या प्रोटीन है। उसके बाद हाइलोपरोक्साइड होता है, एसिड हाइड्रोलेज होता है जो कि आपका एंटीजन को किल करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि जब यहाँ मैंने आपको एडीसीसी में बताया था कि ग्रेन्यूल्स रिलीज करके जो है एंटीजन को किल कर देते हैं बाहर, तो वो आपके ये ग्रेन्यूल्स है, डिफेंसिन, हाइलोपरोक्साइड और एसिड हाइड्रोलेज। इसमें आप एक और भी ऐड कर सकते हो, कैथेप्सिन्स करके कुछ आपके और प्रोटीन्स होते हैं जो इसमें प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो साइट पे सबसे पहले पहुंचता है, इसमें तीन से पाँच लोब हैं, ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट हैं, इसको हमने न्यूट्रल डाई से स्टेन किया था, फैगोसिटिक सेल है। इसके अलावा यहाँ पर इंटरल्यूकिन एट प्रेजेंट होता है, आईजीजी का रिसेप्टर है वो हमने फैगोसिटिज्म में देख लिया था। अब इंटरल्यूकिन एट का रोल क्या है उसको हम देखेंगे। एक बात आप और याद रख लेना कि अगर पस फॉर्मेशन होती है तो वहां पर भी आपका न्यूट्रोफिल का नंबर ज़्यादा होता है, ठीक है। तो आईजी इंटरल्यूकिन एट ये आपके साइटोकाइंस होते हैं एक तरीके के, साइटोकाइन, कीमोकाइन आप इन्हें बोलते हो, ठीक है। अब इंटरल्यूकिन एट क्या करता है, मान लो आपको चोट लगी तो आपका ब्लड में है जो आपके इपिथेलियल सेल प्रेजेंट है उनको आप एंडोथेलियल सेल बोलते हो, जो आपके ब्लड में प्रेजेंट है। नॉर्मली ये इपिथेलियल सेल्स ही होते हैं, लेकिन जब आप इन्हें ब्लड में पढ़ते हो तो आप एंडोथेलियल सेल बोलते हो। तो जब आपको चोट लगती है, जैसे यहाँ पर आपको एक चोट लगी है, तो इंटरल्यूकिन एट जो है आपका रिलीज होगा, ठीक है। ये रिलीज होके क्या करता है, क्योंकि अब ये रिलीज हुआ तो इसको कहीं ना कहीं बाइंड करना पड़ेगा, और मैंने आपको बताया था इंटरल्यूकिन एट का जो रिसेप्टर है वो कहाँ पर प्रेजेंट है, न्यूट्रोफिल के ऊपर प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये जब यहाँ पर जाके ये बाइंड करता है तो इससे क्या होता है, ये कीमोकाइन होता है, इसको आप कीमोकाइन बोलते हो। कीमोकाइन का मतलब एक ऐसा मॉलिक्यूल है जो कि केमिकल अट्रैक्टेंट है, ठीक है। अब ये क्या करेगा, जब ये इसके ऊपर बाइंड करेगा या रिलीज होगा तो इससे बाइंड करने के लिए न्यूट्रोफिल जो है इसकी तरफ दौड़ेंगे, ठीक है। जैसे ही एक न्यूट्रोफिल के साथ ये बाइंड होगा वैसे ही आपके दूसरे सिग्नलिंग पाथवेज चलेंगे, जिससे कि बाकी सारे न्यूट्रोफिल इंटरल्यूकिन एट की तरफ भागेंगे और उस पर बाइंड करने की कोशिश करेंगे। इसलिए तब जो I L eight release हुआ है इसकी वजह से ये आपके साइट पर सबसे पहले पहुंचा, ठीक है, क्योंकि, क्योंकि किसी और के पास रिसेप्टर नहीं है आपका इंटरल्यूकिन एट को बाइंड करने, ठीक है। इस प्रोसेस को आप बोलते हो कीमोटैक्सिस, कि कोई केमिकल आपका रिलीज हुआ, कोई कीमोकाइन आपका रिलीज हुआ, और कीमोकाइन रिलीज की वजह से बाकी दूसरे जो सेल्स हैं वो उसके पास आ रहे हैं, ठीक है। तो आप इसको कीमोकाइन और इस प्रोसेस को आप बोलते हो कीमोटैक्सिस, ठीक है। एक चीज़ और है, जब आपको चोट लगती है तो एंडोथीलियल सेल्स वहां पर नाइट्रिक ऑक्साइड और रिलीज करते हैं। इसका काम आपका वेजोडाइलेशन का है। वेजोडाइलेशन मतलब क्या है कि आपका जो डायमीटर है, जो ब्लड वेसल का है, उसका वो डायमीटर बढ़ा देते हैं एनओ, ठीक है। इसलिए आप कई बार आ, कुछ ब्लड प्रेशर के केस में कुछ आप ऐसी मेडिसिन को देखते हैं जो कि आपकी एनओ रिलीज कराती हैं, जो वेजोडाइलेशन करा देती हैं और आपका ब्लड प्रेशर कम हो जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, अगर डायमीटर बढ़ गया है तो यहाँ पर ब्लड का फ्लो ज़्यादा होगा, ब्लड का फ्लो ज़्यादा होगा तो आपके ज़्यादा न्यूट्रोफिल जो है जहाँ पर आपको चोट लगी है वहाँ पहुँच पाएंगे, ठीक है। तो इंटरल्यूकिन एट का काम ये है, ये आपका एक कीमोकाइन मॉलिक्यूल है जिसका रिसेप्टर I L eight पे प्रेजेंट है। इस प्रोसेस को आप कीमोटैक्सिस बोलते हो। इसके साथ नाइट्रिक ऑक्साइड रिलीज होता है जिसका काम आपका वेजोडाइलेशन का है। तो ये आपका कंप्लीट न्यूट्रोफिल था कि आप तीन उसमें लोब हैं, ग्रेन्यूल्स हैं, हीमोटॉक्सिलिन डाई है, पीएमएन है, फैगोसिटिक सेल है, सबसे पहले साइट पर पहुंचता है आपका न्यूट्रोफिल, पस फॉर्मेशन में हेल्प करता है। और एक बात और है, अगर आपने यहाँ पर देखा है इस चार्ट को तो सबसे ज़्यादा अगर आप देखें 50 टू 70 परसेंट सेल्स जो हैं वाइट ब्लड सेल्स के, वो आपके न्यूट्रोफिल है। इसलिए आपको फीवर महसूस होता है क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में ये आपके प्रेजेंट है, 50 टू 70 परसेंट। बेसोफिल को देखेंगे तो ये सिर्फ एक परसेंट है, इजोनोफिल पाँच से सात परसेंट है, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है।
नेक्स्ट आप बेसोफिल को देखोगे तो बेसोफिल मैंने आपको बताया था, जब आप बेसोफिल में देखते हैं तो वहां पर आईजीई का रोल है। जैसे हमने जब आईजीई पढ़ा था तो उसके हमने तीन रिसेप्टर्स देखे थे कि आईजीई के रिसेप्टर्स जो हैं वो मास्ट सेल पे हैं, एक आपके बेसोफिल्स पे हैं, ठीक है। तो आपको जब मास्ट सेल बेसोफिल्स पे आईजीई बाइंड कर रहा है, और आप एक नेचुरल किलर सेल के आसपास देखते थे, जब बाइंड कर रहा है यहाँ पर, तो इसके अंदर जो आपके ग्रेन्यूल्स हैं, अब वहां पर ग्रेन्यूल्स थे डिफेंसिन, कैथेप्सिन, यहाँ पर जो ग्रेन्यूल्स हैं वो आपके ग्रेन्यूल्स हैं हेपेरिन के और हिस्टामिन के, ठीक है। और इसमें आप देखो, इसमें आपको लोब जो है दिखाई दे रहे हैं दो, एक ऐसा यहाँ पर एक डिफ्रेंशिएशन आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है, तो इसको हम बोल देते हैं बाई लोब, ठीक है। इरेगुलर है, हम अच्छे से नहीं देख सकते कि एक है या दो है, पर हम इसको बाई लोब बोल देते हैं और इरेगुलर बोलते हैं। नाम इसका बेसोफिल इसलिए पड़ा क्योंकि इसको हमने मिथाइलिन ब्लू, जो कि एक बेसिक डाई है, इससे स्टेन करके हमने सर्च किया था। और इसके ऊपर आपका आईजीई का रिसेप्टर है, तो मतलब समझ में आ गया होगा आपको हाइपर सेंसिटिविटी और एलर्जिक रिएक्शन में। हाइपर सेंसिटिविटी में आपका टाइप वन जो रिएक्शन है, ठीक है, उस रिएक्शन में आपका आईजीई का और बेसोफिल्स का रोल आता है। या फिर किसी को अस्थमा है तब भी आपको बेसोफिल्स का लेवल आप चेक करोगे। इसलिए जब ब्लड रिपोर्ट आती है तो आप वहाँ पर न्यूट्रोफिल, बेसोफिल, इओसिनोफिल का लेवल देखते हो। वो सिर्फ आपका नंबर नहीं बताता है, आपको ये भी बता देता है कि आपको इन्फेक्शन किस टाइप का है, कि आपको कोई चोट लगी है या कोई आपको ऐसा इन्फेक्शन है जिसकी वजह से आपकी बॉडी में न्यूट्रोफिल का नंबर बढ़ता जा रहा है, या फिर बेसोफिल है अगर आपका बढ़ा हुआ है तो मतलब आपको एलर्जिक रिएक्शन है। अगर इजिनोफिल बढ़ा आपका बढ़ा हुआ है तो आपको कोई पैरासिटिक इन्फेक्शन है, ठीक है, कोई पैरासाइट आपकी बॉडी में आया। तो आईजीई रिसेप्टर्स यहाँ पर प्रेजेंट है। और ये जो आपके आई आपके बेसोफिल सेल है ये नॉन फैगोसिटिक है, ठीक है। आपको ये बात याद रखनी है कि न्यूट्रोफिल, बेसोफिल और इजिनोफिल में से सिर्फ बेसोफिल ऐसा है जो आपका नॉन फैगोसाइटिक है। इसमें ग्रेन्यूल्स देखें तो हेपेरिन और हिस्टामिन के होते हैं। तो हेपेरिन आपका क्या काम करता है, एंटीकोएगुलेंट है, नेचुरल है, आपकी बॉडी में ये नेचुरल बनता है। कई बार आपसे क्वेश्चन पूछते हैं कि आपकी बॉडी में नेचुरल एंटीकोगुलेंट कौन सा है, तो वो हेपेरिन है, हम बाहर से भी देते हैं, ठीक है। हिस्टामिन आपका क्या करता है, हिस्टामिन आपका वेजो डायलेशन का काम करता है और इरिटेशन भी कॉज कराता है। और आपका बेसोफिल एक्टिवेट होता है जब आपको एक्टोपैरासाइट, मतलब कोई एंट ने काट लिया, कोई बीज ने काट लिया, तो आपकी बॉडीज में आईजीई के लेवल बढ़ते हैं, उसके साथ वो आईजीई आपके बेसोफिल पे बाइंड करती है या मास्ट सेल पे बाइंड करेगी, तब आपको जो है समझ में आ जाएगा कि आपको किसी एक्टोपैरासाइट ने काटा है। इसलिए वहां पर आपको रेडनेस, इचिंग, कई बार आपका स्वेलिंग भी हो जाती है, फ्लूइड एक्यूमुलेट हो जाता है, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखनी है बेसोफिल में। और इसका नंबर आप देखेंगे सिर्फ एक परसेंट है। नेक्स्ट अगर आप देखें इजिनोफिल्स, इसमें आप देखो आपको क्लियरली दो लोब दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। वहां पर आपको लोब जो था वो आपको रेगुलर नहीं दिखाई दे रहा था, मतलब आप डिफ्रेंशिएट करना मुश्किल था, या आप इजीली डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। और इसके अंदर भी आपको जो है आपको ग्रेन्यूल्स दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। और ग्रेन्यूल्स मेनली आप देखेंगे जो इसमें होते हैं वो यही आपके हेपेरिन, इथॉप्सिन, डिफेंसिन, ये मिक्स टाइप के ग्रेन्यूल्स होते हैं इसमें दोनों के। यानी जो आप न्यूट्रोफिल और बेसोफिल देख रहे हैं इनके कुछ मिक्स टाइप के ग्रेन्यूल आपको इजोनोफिल में मिल जाते हैं। तो इजोनोफिल नाम आपका डाई इसका इोसिन से आया है, जो कि आपकी एक एसिडिक डाई है, ठीक है, बाइलोब्ड है। और इसके ऊपर आप देखें, अगर मैं आपको इजोनोफिल बनाऊं तो इसके ऊपर दो रिसेप्टर प्रेजेंट है, एक आपका आईजीजी के लिए और एक आपका आईजीई के लिए। अब आईजीजी के लिए अगर रिसेप्टर है तो मतलब फैगोसाइटोसिस कराएगा, आईजीई के लिए है तो आपका एलर्जिक रिएक्शन में इन्वॉल्व होगा। तो इसलिए हम इसको मिड में लेके चलते हैं, ये दोनों की प्रॉपर्टी शो करता है, फैगोसाइटोसिस भी, एलर्जिक की भी, मतलब न्यूट्रोफिल और बेसोफिल दोनों की प्रॉपर्टी है। तो रिसेप्टर आईजीजी का है, आईजीई का है, और इसका जो आप देखेंगे टू टू फाइव परसेंट जो है ये प्रेजेंट होता है। और अगर आपकी बॉडी में कोई एंडोपैरासाइट, मतलब आपकी बॉडी के अंदर आ गए और आप उसके लिए होस्ट की तरह काम कर रहे हो, जैसे टेप वॉर्म, राउंड वॉर्म, कोई हेलमिंथ वाला इन, इन आपका पैरासाइट है जो आपके इंटेस्टाइन से जाके अटैच हो गया या कुछ वैसे, तो उसके अगेंस्ट जब आपका बॉडी रिस्पॉन्स करती है तब इजिनोफिल का नंबर बढ़ता है, ठीक है। यूजुअली अस्थमा वगैरह में भी नंबर बढ़ता है क्योंकि आईजीई प्रेजेंट है, लेकिन जब एंडोपैरासाइट आता है तब उस केस में इजिनोफिल का नंबर बहुत आपका जल्दी बढ़ता है, बहुत आपका एकदम से राइज होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। ये आपका एक क्वेश्चन है 2020 का, इसको आप लोग सॉल्व करो, मैं एक बार पढ़ देता हूँ। Several different chemical released by microbes and inflamed tissue attract phagocytes and this phenomena is called as। कि जब भी आपकी बॉडी में कोई माइक्रोब आता है या आपको चोट लगती है तो उस टाइम पर जो आपका इन्फ्लेम्ड टिश्यू है तो वो कुछ आपके केमिकल रिलीज करता है, ठीक है। तो उस केमिकल की रिलीज से आप उस प्रोसेस को क्या कहते हो कि आपका कोई टिश्यू डैमेज हुआ, वहाँ से केमिकल निकले, केमिकल को आप बोल सकते हो कीमोकाइन, ठीक है। तो उस प्रोसेस को आप क्या बोलते हो? फैगोसाइटोसिस, कीमोटैक्सिस, इमाइग्रेशन और इंटीग्रेंस। इसका आंसर क्या होगा?
फैगोसाइटोसिस और कीमोटैक्सिस होगा, क्योंकि जब भी आपको चोट लगती है या कोई आपकी बॉडी में कोई माइक्रोब आता है और वो इन्फेक्शन कोज करता है, तो आपको यहाँ पर देखना है इन्फ्लेम्ड टिश्यू लिखा है, मतलब वहाँ पर कोई ना कोई डैमेज हुआ है और डैमेज होने के साथ वहाँ से रिलीज क्या हो रहा है, केमिकल रिलीज हो रहे हैं, ठीक है, जो कि आपकी फैगोसाइटोसिस में हेल्प करते हैं।
कीमोटैक्सिस।
तो फैगोसाइटोसिस में आपको पता है न्यूट्रोफिल हेल्प करता है, ठीक है। तो न्यूट्रोफिल को बुलाने के लिए आपको इंटरल्यूकिन एट रिलीज कराना पड़ेगा, जो कि आपका कीमोकाइन है। कीमोकाइन मतलब केमिकल अट्रैक्टेंट, तो उस प्रोसेस को आप कीमोटैक्सिस बोलते हो। फैगोसाइटोसिस आप उसको बोलते हो जब आपका न्यूट्रोफिल पे एंटीबॉडी बाइंड कर जाती है, फिर उसको एनग्लफ कर लेती है, आपका एंडोसाइटोसिस का प्रोसेस चलता है, ठीक है। फैगोसाइटोसिस आप उसको बोलते हो, यहाँ पर आंसर आपका कीमोटैक्सिस है, ठीक है। नेक्स्ट आपका ए ग्रेनुलर सेल है। तो ये मैं आपको सिर्फ आज इंट्रो दे रहा हूँ क्योंकि इसमें आपकी जो है वो प्रोसेसिंग है एंटीजन की, ठीक है। वो आज आपका पूरा नहीं हो पाएगा क्योंकि वो करीब करीब एक डेढ़ घंटे का टॉपिक है, तो मैं आपको सिर्फ इसका इंट्रो दे रहा हूँ आज, ठीक है। तो आपने जब यहाँ पर देखा था तो आपने ग्रेनुलोसाइट पढ़ लिए थे, आपने इसको पी एम एन बोला था, ठीक है। इसके बाद लिम्फोसाइट में आप देखो आपको लोब वगैरह कोई डिवाइड नहीं आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। यहाँ पर हमको स्टेनिंग वगैरह से इनका कलर का नाम हमने रखा है, इनको आप लिम्फोसाइट बोलते हो और मोनोसाइट बोलते हो। लिम्फोसाइट जो है आपके आगे तीन सेल्स में डिवाइड हो जाते हैं, बी लिम्फोसाइट, टी लिम्फोसाइट और नेचुरल किलर सेल। मोनोसाइट आपके डिवाइड नहीं होते हैं। तो अगर आप बी लिम्फोसाइट का फंक्शन देखो तो आप बता सकते हो कोई कि बी लिम्फोसाइट का फंक्शन क्या है, क्या काम करते हैं बी लिम्फोसाइट?
एंटीबॉडी प्रोड्यूस करते हैं।
एंटीबॉडी प्रोड्यूस करते हैं। जो अभी तक हमने इम्यूनोग्लोबुलिन प्रोड्यूस की है, पढ़ी है, वो उनका प्रोडक्शन आपके बीटा सेल ही करते हैं, बीटा लिम्फोसाइट करते हैं, ठीक है। वहीं टी सेल जो है इसको हेल्प करते हैं प्रोडक्शन में और कुछ ऐसे प्रोटीन्स रिलीज कराते हैं वो जो डायरेक्ट एंटीजन को किल कर सकते हैं, ठीक है। नेचुरल किलर सेल ये आपके नॉन स्पेसिफिक है। एक बात मैं आपको और बता दूं, ये अभी तक हमने जो यहाँ पर पढ़ा था ग्रेन्युलोसाइट, आपका जो भी हमने पढ़ा immunoglobulin A B C D जो भी था, जी एम ई, तो यहाँ पर एक चीज़ और थी, यहाँ पर रिस्पॉन्स आपका स्पेसिफिक नहीं था। स्पेसिफिक का मतलब क्या है, मान लो आपने बोला कि आपकी बॉडी में कोई बैक्टीरिया आया, ठीक है, तो आपकी बॉडी में बैक्टीरिया तो आया है लेकिन आपकी बॉडी ये नहीं बता पाएगी कि बैक्टीरिया आया कौन सा है, ठीक है। वो तो उसको तो जो एंटीजन दिखाई देगा उसको किल करती जाएगी, कुछ रिस्पॉन्स स्पेसिफिक नहीं है, ठीक है। जैसे टीबी का बैक्टीरिया आया तो उसके अगेंस्ट भी फैगोसाइटोसिस हो जाएगा, ठीक है। अगर मान लेते हैं टीबी की जगह आपकी बॉडी में कोई डिप्थीरिया, मीजल, मम्प्स कुछ ऐसी डिजीज हुई, वहां पे भी फैगोसाइटोसिस हो जाएगा। तो रिस्पॉन्स यहाँ पे कुछ स्पेसिफिक नहीं है, ठीक है, तो रिस्पॉन्स स्पेसिफिक ना होने की वजह से हम जो अभी तक हमने पढ़ा फैगोसाइटोसिस, कॉम्प्लीमेंट सिस्टम और एडीसीसी, इसका रिस्पॉन्स हमारा इतना स्पेसिफिक नहीं है जितना specific B cell, T cell और आपका बी और टी सेल का है। Natural cell, natural killer cells भी आपकी नॉन स्पेसिफिक तरीके से ही काम करती है। ठीक है, ये बात आपको याद रखना है। बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट ये आपका स्पेसिफिक तरीके से काम करते हैं और बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। अगर आप नंबर देखो तो ए ग्रेन्युलोसाइट जो है ट्वेंटी परसेंट जो टोटल ल्यूकोसाइट है उसका प्रेजेंट होते हैं। इसमें बी लिम्फोसाइट जो है आपके दस परसेंट, टी लिम्फोसाइट नाइन्टी परसेंट और नेचुरल किलर सेल आपका एक से दो परसेंट। ये भी आपका कुछ एक से भी नीचे चला जाता है, ज़ीरो पॉइंट आठ या ज़ीरो पॉइंट सात। ठीक है, तो ये आपके अलग अलग ए ग्रेनुलर सेल्स हैं, टी लिम्फोसाइट और नेचुरल किलर सेल्स। बाकी कल इनकी जो है वो मैं आपको एक बार प्रोसेसिंग बता दूंगा कि आपकी बॉडी में एंटीजन आया तो हमारी बॉडी ने डिटेक्ट किया, तो किसने डिटेक्ट किया, डिटेक्ट किया तो फिर एंटीबॉडी बनी, एंटीबॉडी बनी तो कौन सी बनेगी, जी बनेगी, ए बनेगी, एम बनेगी या ई बनेगी। ठीक है, तो वो आपको मैं एक बार कल बता दूंगा, बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट। कल आपको याद रखना है, आपका बहुत एक ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है क्योंकि पूरी immunology में सबसे मेन चीज़ यही है कि एंटीजन बॉडी में आया तो उसको डिटेक्ट कैसे किया गया, डिटेक्ट कर लिया तो फिर हमने ये कैसे डिसाइड किया कि वहाँ पे जी बनेगा, ए बनेगा, एम बनेगा या ई बनेगा। ठीक है, तो ये आपको मैं एक बार कल समझा दूंगा। अगर आपको कोई डाउट है तो एक बार आप मुझे बता दो, या कोई क्वेश्चन आपको नहीं समझ में आया हो बताओ एक बार। किसी को कोई डाउट हो, कोई टॉपिक समझ में ना आया हो, ज़्यादा स्पीड अप हो रहा हो, अरे बोल दो भैया कुछ।
आ रहा है सर।
आ रहे समझ, चलो तुम्हें आ रहा है तो मतलब सबको ही आ रहा है फिर तो। ठीक है, तो आपको ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन मैं साथ साथ इसलिए करा रहा हूँ ताकि आपको समझ में आता रहे, आपको सॉल्व करना हो। एक्चुअली जो पहले क्वेश्चन आते थे एनटीए जब gpat नहीं लेता था तो वो बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन आते थे। यहाँ पर जो क्वेश्चन आ रहे हैं आपको बहुत क्वेश्चन को देखना पड़ रहा है, पढ़ना पड़ रहा है। पहले क्वेश्चन डायरेक्ट आते थे, लेकिन अब भी अगर आप थोड़ा सा ध्यान दोगे क्वेश्चन पे तो आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी, क्योंकि आपने पढ़ लिया है तो फिर क्वेश्चन हो जाना चाहिए। बस आप उसको समझ के एक बार अपनी लैंग्वेज में अंडरस्टैंड कर लो, फिर ऑप्शन देख लो। ठीक है, और कोई किसी को कुछ डाउट हो कोई रिकॉर्डेड वीडियो में या कुछ और?
कोई डाउट नहीं है?
सर टॉक्सॉइड समझाया था ना डीपीटी, ये बिल्कुल समझ नहीं आया था, मतलब मैं स्किप कर गया था।
हाँ, अच्छा टॉक्साइड मैं आपको बता दूँ। देखो टॉक्सॉइड में क्या होता है, ये आपके ना कुछ हम डायरेक्ट बनाते हैं, जैसे आपका ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होते हैं, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, जब जैसे आप खाना खाते हो, कार्बोहाइड्रेट लेते हो, प्रोटीन लेते हो, तो मेटाबॉलिज्म होता है और मेटाबॉलिज्म के बाद आपका कुछ एक्सक्रीटा बाहर निकलता है। वैसे ही जब ये न्यूट्रिएंट वगैरह लेते हैं, उनका मेटाबॉलिज्म होता है, तो ये कुछ टॉक्सिन्स बाहर निकालते हैं, एक्सोटॉक्सिन और एंडोटॉक्सिन, ये दो तरीके के होते हैं। जो ग्राम पॉजिटिव वाले टॉक्सिन्स निकालते हैं वो हमारे लिए ज़्यादा हार्मफुल है, ठीक है। तो हमने क्या किया, इन टॉक्सिन्स को जो हार्मफुल है इनको हमने इनएक्टिवेट करके, ठीक है, इनका हमने टॉक्सॉइड बना दिया। अब ये इनएक्टिवेट है, मतलब ये डिजीज कोज नहीं कर सकते हैं, लेकिन ये हमारी बॉडी में एंटीबॉडीज प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आपने अब कोविड का इंजेक्शन आपने लिया था, आपने क्या लिया था, कोविडशील्ड या कोवैक्सीन लिया था, तो उसमें क्या था, जो कोविड नाइन्टीन आपका बैक्टीरिया, आपका वायरस था, उसका एमआरएनए था, यानी उसका एक पार्ट था जो डिजीज कोज नहीं कर सकता था, लेकिन आपकी बॉडी में एंटीबॉडी बना सकता था, ठीक है। यहाँ पर भी हमने यही किया, इस टॉक्स जो आपके टॉक्सिन्स हैं इसको हमने ने न्यूट्रलाइज करा, इनएक्टिवेट करा, इसका हमने टॉक्सॉइड बनाया और हम डायरेक्ट जो है वो बॉडी में दे देते हैं, ठीक है, और आपकी बॉडी में एंटीबॉडीज वगैरह जो है वो बनना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। तो ये डायरेक्ट भी इसको किल कर सकता है टॉक्सिन को। तो हमारे पास तीन ही आपके टॉक्सॉइड हैं, डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस और टेटनस। ज़्यादातर ये बच्चों को भी लगाते हैं, बाद में, बाद में भी देते हैं, पहले मदर में भी दे देते हैं, ठीक है। और कुछ
सर अदर वैक्सीन्स बनती है उसमें टॉक्सॉइड का प्रयोग नहीं किया जाता मतलब?
नहीं, हर एक बैक्टीरिया टॉक्सिन्स प्रोड्यूस नहीं करता है, कुछ बैक्टीरिया हैं जो टॉक्सिन प्रोड्यूस करते हैं, ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव, हर एक बैक्टीरिया नहीं करता है। और वैसे भी हमें जो ज़्यादा ज़रूरत है वो वायरल डिजीज़ के अगेंस्ट हमें वैक्सीन्स की ज़रूरत है, और वहाँ पर या तो हम उसका एमआरएनए लेते हैं या फिर उसकी कवरिंग लेते हैं, ठीक है, क्योंकि बैक्टीरियल डिजीज़ को हम ट्रीट कर सकते हैं एंटीबायोटिक्स की हेल्प से, क्योंकि हमारे पास बहुत सारी एंटीबायोटिक है। लेकिन वायरल डिजीज़ जब होती है तो हमारे पास एंटीबायोटिक बहुत कम है, और हैं भी तो वो इतनी इफेक्टिव नहीं है, इफेक्टिव कुछ हैं तो उनका फिर साइड इफेक्ट ज़्यादा है, तो हम इसलिए वायरल जो है ज़्यादा फोकस करते हैं। बैक्टीरियल डिजीज़ के लिए हम कुछ ना कुछ बैक्टीरिया का पार्ट लेके उसके सेल वॉल को तोड़ देते हैं, कुछ कुछ भी करके हम बना लेते हैं, क्योंकि बैक्टीरिया को हम जानते हैं, अच्छे से पहचानते हैं। अब जो हमारा वायरस है उसके पास है क्या? आपका डीएनए, आरएनए और एक कोटिंग है बस, इसके अलावा कुछ नहीं है उसके पास। यहाँ पर आप कोविड में देखते हो तो यहाँ आपको स्पाइक्स मिल जाती हैं, इन स्पाइक्स को आप ग्लाइकोप्रोटीन बोलते हो, या स्पाइक के अगेंस्ट बना लो, या एमआरएनए के अगेंस्ट बना लो, या फिर ये जो कवरिंग है इसके अगेंस्ट बना लो, ठीक है। तो इसलिए हम ज़्यादातर जो फोकस है वो हमारा वायरल पे है, और वैक्सीन और टॉक्सॉइड ये अलग चीज़ें हैं, सेम नहीं है, ठीक है। और कुछ,
Okay sir.
और किसी का कुछ डाउट हो गई कल की क्लास में, पिछली क्लास में? चलो ठीक है, समझ में आ रहा है आपको? हेलो,
जी सर आ रहा है।
Yes sir.
चलो ठीक है, आप लोग लीव कर दो एक बार, ठीक है, thank you,
Thank you sir.
Thank you sir.
thank you.